हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टो अर्यूट्व चैनल फोन फिक्ष हैदराबाद जजज़े के फ्रेंट्स हर बार हम आपके लिए कुछ ना कुछ एक नया सॉलूशन लेकर आते हैं ऐसे ही मैं आज लेकर आए हो फ्लेम रेड्मी नोट 4 का एक हैंडसेट है जिसमें हम आज इम्मसी चेंज करके बताने वाले इसके अंदर एक इम्मसी डेड होकर आई है तो हम एक दूसरी इम्मसी लगाएंगे तो अभी कौन सी इम्मसी इसके अंदर लगकर है ये भी देखेंगे और कौन सी ब्रैंड की मिंसमिस में दालने वाले वो भी बताएंगे अगर आपको इस तरह से काम सीखना है एक Comparable MMC कहां से ढूने, कौन सी निकाले उसका LPDDR RAM कितना है, ROM कौन सा है, Comparable है के नहीं है BGA कौन सा है, 221 है, 254 है, 153 है यह सब कुछ जानना होगा तब आपको यह सब सीखने के लिए class जोईन करना होगा जिसमें आपको सब कुछ सीखाया जाएगा एक proper way में एक professional technician अगर आप बनना चाहते हैं तो आप जोईन कर सकते हैं, phone fix है जाबाद और हमारे YouTube चैनल को subscribe कर लिजिए क्योंके हर दिन हम यहाँ पे एक नया वीडियो लेकर आ रहे हैं आपके लिए जिसके अंदर बहुत ही solutions है जिसमें hardware, software और EMC programming के हम solution लेकर आ रहे हैं आपके लिए अगर आपके पास कोई मी EMC change के fault आते हैं या शौटिंग के mobile आते हैं, dead mobile है, light charging, graphic वगारा तो आप हमारे channels के videos को देखते रहे हैं, काफी सारा knowledge आपको उसमें मिलेगा और अगर आपको अच्छे से सीखना है, क्योंके friends YouTube पे देखके आप सारा काम नहीं कर सकते अच्छे से सीखना है तो join करिए, आज ही phone fix हैदराबाद डिस्पले पे number दिया गया है call करिए, whatsapp करिए, codes का detail ले लिजिए और एक professional technician बनिए और अच्छे से काम करिए तो आज मेरे साथ है तौफिक सर, तो तौफिक सर ये बताईए अभी इसमें कौन सा MMC लगके है, तोड़ा सा बताईए तो ये phone drop down cases है, गिर के आया dead phone है, इसमें चेक है, ये stuck up हो रहा था, auto port बना था, इम्मेंच से related issue है और इसके अंदर Samsung का MMC लगके है, जो के इसमें 4GB या 400GB का storage इसमें देखे है, तो इसमें सर, यहाँ पर हम इसकी MMC चेंज करेंगे, हमारे पास अलड़ी एक Samsung का MMC लगके हमारे पास दोनों का नंबर बता दो, हाँ, तो मैं आपको यहाँ पर एक clear करके नंबर बता देता आपको यहाँ पर देख रहा होगा तो मैं एक बार क्लीन करके नंबर दिखा देखा हूँ, तो आपको यहाँ पर नंबर दिख रहा होगा Samsung का, ठीक है, भी 514, ठीक है, भी 514, और अभी 514, और अभी 514, और अभी जो है इसमें कौन सी है, यह B614, यह नंबर जो दिख रहा है, तो यह हमारे पास, यह MMC compatible है, और फोन के अंदर जो लगके है, दूसरा MMC लगके है, तो मैं आपको यहाँ यहाँ पर वीडियो बता देंगा, कि MMC यहाँ पर आप देखना, इसमें आपको दूसरा B मिलेगा, इसमे B809, शानलॉन बताइंगी है, तो यह MMC आपको यह MMC पोग्रामिंग करना पहले बताएंगे, सबसे पहले कैसे पोग्राम करना है, तो इसके बाद हम यहाँ पर इसको फिक्स करने बताएंगे, फोन चाह niemand BC मिलेगा जालके आपको पता जाएंगे कैसे इम्यम्स से निकालना इसका पेस्टेट नॉन पेस्टेट है जालके पेस्टेट इम्यम्स से निकालने के लिए आप 350 पे रखेंगे हीट और एर रखेंगे 1.5 अब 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 और अब अब अबने नुजल को ऐसे घुमाना है और सीप्यू के से अब पोट नहीं देना है थोड़ा सा ध्यान रखिए अब आप कि अब कि कि अब बाद है कि अब जब सकती है तो यहां पर आइसी आपका बोर्ट क्लीन हो गया और यह जो पुराना इसी था जो के सब्सक्राइब प्रेंड़्स यहां पर पीची पी हमारा क्लीन हो चुका है तो चलिए अब यह दूसरा इम्यम्सी लेते हैं और इसको प्रोग्रामिंग करते हैं और इसके बाद आपको बताएंगे के फिर वापस से लगा के बताएंगे आपको यहां पर box में हम लगा लेंगे i.e.c को और योपा से हम इसको पूरा प्रोग्रामिंग करेंगे तो यहां पर स्टार्टिंग से लेकर आपको इन तक पुरा बता देते कि कैसे हमें इसको कनेट करना है तो सबसे पहले आपको यहां पर सबसे पहले हम सबसे बारे में बताएंगे और प्रोग्रामिंग के से करना है इस चेंच के अंदर यह स्टेप बाइस प्रोसेस आपको बता रहे हैं तो यहां सबसे पहले हम टूल ओपन कर लिए इन सी टूल वाक्स उसके बाद आइडिनिटीफाइट इमसी कर लेंगे एक हमा यहां पर पास Samsung का MMC है यहां पर आपका 3GB और 32GB का स्टोरेज बता रहा है यहां पर 32GB का स्टोरेज है जो कि हमार पास MMC है और इसका RPM भी भी क्लीन नहीं है हम इसे directly programming करके डाल देंगे जैसे कि यहां पर हमारा फोन में से निकाला हुआ जो कि फॉर्मेट कर दिया है एक बार फिर से हमें यहां से फॉर्मेट कर लेंगे यहां पर हमारा फॉर्मेट कम्टिट हो गया उसको वापस एक बार identify कर लेंगे यहां पर एक MMC का health भी शेक कर लेंगे कितना इसका MMC का health है तो यहां पर हमारा health normal है जो कि 0 to 10% पर इसका health बना हुआ है और यहां पर फिर से identify करके अब इसके अंदर हम file को load करेंगे flash file तो flash file load करने से पहले आपको एक file बनाना बताएंगे जैसे कि change file बनाना जरूरी होता है without MMC change file अगर आप phone on करेंगे directly flash करेंगे तो hang on logo पर restart होगा तो आप सबसे पहले यह करना कि यहां पर जैसे कि redmi note 4 का dev cfg file होता है मैं आपको यहां पर change process बताता हूँ सबसे पहले यहां पर हमने लिखा है कि take compatible eMMC from phone micro db यह आप यह software के जरीए से भी आप phone micro db के जरीए से भी eMMC चेक कर सकते हैं और दूसरी बात यहां पर आपका step two जैसे कि मेरा यहां पर download dev cfg file तो मैं आपको सबसे पहले यह बता देता हूँ कि आपको टूल ओपन करें बता देता हूँ सबसे पहले तो यहां पर फ्रेंट्स टूल ओपन हो गया यह कोई पेड़ वगर नहीं है free of cost में यह टूल होता है जो कि यहां पर आपको simply id को login करके यहां पर अपने gmail id होती है बस यहां पर create account करना है और gmail id को पर login करके आपको gmail में आपको एक activation का mail आएगा उसको वहां से activate करने के बात आप यह login करके access कर सकते हैं जैसे कि मेरा अलड़ी यहां पर किया हुआ है मैं आपको डारेक्ली यहां पर open करके बताऊंगा यह टूल को है तो यहां पर मेरा login कर देंगे id password है यहां पर तो आपको यहां से कैसे MMC compatible लेना है जैसे कि यहां पर फोन एन माइक्रोश्ट के यहां पर दो आपको डेटल्स दे रही है जैसे कि फोन में आप जाएंगे तो यहां पर प्राइंड वाइस आपको जाना पड़ेगा जैसे कि मेरा नोट 4 का इमीम सी चेंज करना है तो मैं शाओमी को टूल शाओमी को स्रेट कर लूँगा और शाओमी में यहां पर आपको MPR बता रहा है जैसे कि M मतलब MI का होगा P मतलब POCO का होगा और R मतलब अब Redmi का होगा तो यह हमारा Redmi Note 4 है तो आर स्रेंड में ही आएगा तो यहां पर जैसे मैंने Open किया यहां पर जैसे आपको सारे models देखने में मिलेंगे आप कितने सारे models Note MI की phones को चेंज कर सकते हैं जैसे कि हाँ सारे phones बता रहे इक कौन से आपको memeC में यहां से change करना है तो यहां पर हम नवकोर पर slate कर लेंगे अभी यहां पर आपको memeC के सारे models दिखाएंगे तो friends यहां पर देख लेना आपको सारे के सारे models हैं यहां पर लिस्टेट है जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं कि इसमें installed इंस्टॉल मींस आपके जो कमपनी से लगके आने के वाली जो इम्मC होती है उपर के तीन होते हैं और बाकी के नीचे जितने भी आपको इम्मC दिखेंगे वह आपको कोंपितिबल कोई भी मोडल से निकालके सिर्फ यह नंबर आपको यहां पर सामने नंबर होता है यह नंबर को देखके आपको लगाना होता है तो फ्रेंस हमने यहां और टी एक इम्मC ले लिए है जैसे कि हमारा इम्मC का नंबर यहां पर देख सकते के MRX 10000BM जैसे कि यहाँ पर आपको यह code मिल जाएगा देखने में के MRX 10000BM6B614 यहाँ पर जैसे कि हमारे पास है जैसे कि यह हमने दुसरे फॉन से निकारा हुआ है तो यह हमारी compatible इमिम से आपको ऐसे ही लेना है जैसे कि यहाँ से हम आपको step 1 में बता दिया step 1 हमारा क्या है जैसे के take compatible mmc from from micro db तो आप यहां पर जैसे के 2-16 की किसी की IC है तो आप उसको extend करके 464 भी लगा सकते जैसे कि यहां पर मेरा 464 यह IC है आप यह उठा के आप किसी का भी storage को RAM को extend कर सकते है यही process है same process कोई issue नहीं है उसके बाद आपको करना क्या है डाउनलोड devcfg file आपको लेना है कि पेड अगर आपके पास पेड वेबसाइट है या फ्री के चक्कर में अगर पढ़ जाएंगे तो दिक्कत आएगी आप यहां से अगर लेंगे तो आप नेट पर सर्च कर लेना या फिर आपको पेड वेबसाइट से मिल जाएगा जैसे कि अगर हम देख लेंगे तो आपको यहां पर सारे वेबसाइट के सारे फाइल्स मिल जाएंगे कि यूवी रूम में इसके बाद हम आएंगे अंदर और में जाने के बाद आपको यहां पर मिलेंगे जैसे यहां पर first वाला MI Dev CFG file MMC Change firmware उसके बाद Xiaomi ENG firmware उसके बाद QCN जो के IMEI राइट करना हो सेकुर्टी राइट करने के लिए होता है उसके बाद Xiaomi official firmware यहां पर आपको official firmware मिल जाएंगा उसके बाद OTA file जैसे कि हमारी phone memory या सबसे पहलेंगे इसका बाद नीचे आएंगे यहां पर इतने सारे मॉडल्स को आपको देखने मिलेगा जैसे कि मेरा नोट 4 है यहां पर नोट 4 का मिल जाएगा कि अपर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर कर के मैं इसको बांड को बना देता है और ऐसे प्रोसेस आप बाकी के एमाई के फोन के लिए भी कर सकते, यह सिर्फ नोट 4 का प्रोसेसी नहीं है, आप सारे फोन भी कर सकते है, बस यह आपको करना क्या है, आपके कोई भी नौर्माल फाइल जैसे कि मेरा यहाँ पर M.M.C. फाइल है, एक नोट 4 का, मैं इसको एक्स्ट्राइक कर लेता हूँ, यह वो डाउनलड करते हैं नेट से और उसके बाद आप वो ट्राइब करते हैं तब आपका फोन ओन नहीं होता आपका बूट नहीं करता है अगर आपको बेटर वर्क करना है तो आप कभी भी पेड वाले फाइलों से ही काम किया करो कभी भी ऐसे फ्री के चक्कर में मत पड़ो ज आपको फाइल वगरा या आप नेट पे जेसम फॉरम पे हाँ अगर जेसम फॉरम से अगर आप डाउनलड करते हैं तो भी वहां पर भी टेस्टेड वाली फाइल होती है तो यहां पर हम सबसे पहले फाइल को एक्स्ट्राइक कर लेंगे उसके बाद वो डेवसी फाइल हम यह फाइल के अंदर रिप्लेस कर देंगे जैसा कि मेरा यह नॉर्मल फाइल से एम्मसी चेंज फाइल बन जाएगा और आप बाकी प्रोसेस सारे मॉडल में भी यही कर सकते हैं आप उनले डेवसी फाइल को कॉपी करके एक नॉर्मल टेस्ट ग्लोबल वर्जन में आप रि इसकतर ब्रीज से घंडर पर और करें देगा हैं तो यहां पर हमारा एक्सटेक हो गया फाइल लिए 12 टो फ्रेंड यहां पर यहां पर यहांसे डेवसी फाइल को कउपी कर लेंगे। उसके बाद हम यहां पर नर्माल वाइल में आके इसमें यहां तो फ्रेंड्स यहां पर हमारी फाइल यह कॉपी हो गई है फाइल के अंदर और यहां पर हमें यह फाइल को फ्लेश करना है जैसे कि फ्लेश करने का टैब हमारा होता है फैक्टरी इमेज अब यहां जाएंगे उसके बाद यहां पर वेंडर एंड प्लैट्फरम आपको यहां पर शोड़ेगा जो कि मेरा नोट 4 कॉलकम का सिप्यू लगके है तो मेरा यहां कॉलकम को स्रेट कर लेंगे और कॉलकम के अंदर आपको यहां पर देखने मिलेगा रो क्रगराम जेरो एंड पैसमार्म यहां पर लेंगे, बें लाज़ कर देता हूं तो यहां पे सारी फाइल्स मेरी लोड हो गई है और पूरा देख लेना कोई ंटिक तो नहीं है तो यहां सारी फाइल यहां पर टिक लगी है और तो थोड़ा सा पेशन्स रखेंगे, थोड़ा सा वीडियो को हम फास्ट फॉरविडिंग करेंगे, आप लास्ट तक वीडियो पे बने रहना बेल होडिक वीडियो पॉर तक वीडियो को हमे बने बने रहना बने प्यासिट रिए्धा झाल झाल प्रोग्रामिंग हमारी हो चुकी है और अब इस IC को हम लगाएंगे PCB में और फिर चेक करते हैं कि हमारा handset on होताएगा नहीं यह आप देख सकते हैं जो MMC हमने पहले बताई थी आपको यहीं पर है और हम दूसरी बारी लगा रहे हैं यह कौन सी लगा रहे हैं सर तोड़ा बताब सर सामसंग का यह MMC B614 बुलके नंबर है इसका जो कि 32 जी आस्ट हो रहे हैं यह वाली नहीं वाली इंसी हम लगा रहे हैं जो कि 221 इंसी हमारी ठीक तो सबसे पहले सोड़ा सा फलक्स लगा लेंगे अलली तो सामस्टों हममममम लुड़ा सा ज हो सबसे दो प्लावा मिया अलली खरीओ लुड़ा इस्टों हममममम लहे को रहे हैं बताब भीड़ा कराशी आस्टूंग में खड़ती है यूबाय लेजरत कर दो चुबाया है प्रॉप प्रॉप है इसे बीड़े करें है अधि-ड़ी ऐसे आप देख रहे हैं यहाँ पर इमेंसी हमने लगा लिया है और PCP को cool होने देते हैं और उसके बाद display लगा कर check करते हैं DC से कि हमारा handset on होता है कि नहीं होता है जैसे कि आपने देगा बहुत ही simple method से हमने बताया है Redmi Note 4 में EMC आप change कर सकते हैं बहुत ही easy इस तरह से आपको channel के नीचे वीडियो में scroll करिए वहाँ पर आपको MI के जितने भी handset है सब के MMC change का process आपको मिल जाएगा और इसमें हमने आपको समझाने की कोशिश की हैं बहुत easy way में आप इसको MMC को change कर सकते हैं चलिए PCB को fit कर ले दें बोड में और check करते हैं कि हमारा set on होता है कि नहीं होता है होता है कि जंड़ी है यहां पर आप देख सकते हैं माई का लोगो ऊचुका है बड़ेते थोड़े बीडाये यहां पर फॉस्ट लोगो आ गया यहां पर देख सकते हैं अमने लोगो आ चुका है डीसी में मैं बता दूँगा आपको यह देखिए सेट आन हो चुका है और लेक्षेंड लोगो भी यहां पर स्टार्ट हो गया सर देख सकते हैं नीचे अंड्रोइट का लोगो आ चुका है और हमारा handset on हो रहा है फ्रेंट्स वीडियो अच्छा लगा जरूर लाइक करें शेर करें नीचे अपना प्यारा सा कमेंट जरूर दे और इस तरह का काम सीखना चाहते हैं तो जूर जाए है phone fix हैदराबाद की टीम के साथ next batch 5th में से हमारा next batch है जिसमें आपको hardware, software और EMC का hand skill आपको proper way में सिखाया जाएगा display पर number दिया गया है call करेंगे अपनी seat जल्दी से बुकल लीजिए बहुत ही limited seat है एक हर महिना हमारा batch लगता है जिसमें 20 दिन का class होता है रहने के लिए room free इस तरह की MI की MMC change files आपको free दी जाएगी और साथी साथ hand skill का काम सिखाया जाएगा जिसमें circuit diagram और साथी साथ black pasted white pasted सारे IC खोलना आपको clean करना कैसे लगाना ये सब को सिखाया जाएगा जैसे कि आप देख सकते हैं ये first time programming हुआ है तो थोड़ा सा late open होगा थोड़ा सा time लेगा तो आप बिल्कुल मत घबराएगे के set hang on logo तो नहीं हो गया है थोड़ा सा wait करना है आपको set on होने में minimum five minutes time लेता है इतना wait तो करना ही पुड़ेगा इसके अलबा consequence से mmc change के वीडियो हमारे चैनल पर देखने मिल दाएंगे बच्चों को थोड़ा सा model बता दीजे इंडिया में जितने भी माई के mmc change होते हैं वो सारे हमारे चैनल पर आपको देखने को मिलेंगे और class के अंदर आप process भी बताएंगे अगर कोई handset है तो लेके आ सकते हैं अगर कोई student ऐसा है जो वीडियो नेट पे नहीं है जिसका नहीं है तो वो अपने साथ फोन लेके आ सकता mmc change करने वाला जिसको उसको पता नहीं है नेट पे नहीं मिल रहा है यूटूब पे देखके नहीं है तो वो यहाँ फोन लाके उसके उपर mmc change बाकी वीवो उपो रियल्मी यह जो भी फोन्स होंगे mmc उसकी चेंज है उसके अंदर हम mmc change करेंगे सारे फोन्स में करसा है step by step हम बताएंगे कैसे करना है सब के प्रोसेस अलग है MI के प्रोसेस अलग है बाकी के फोन्स अलग है हर CPU का एक अलग प्रोसेस होता है model wise, brand wise तो वो आपको class में सीखने मिलेगा तो जोइन करिए phone fix हैजराबाद next batch 5th में से है limited seat है आज ही phone उठाइए call करिए और अपनी seat book कर लीजिए जुड़ जाएए इंडिया के best advanced professional mobile repair training center के साथ जहां पर आपको advanced नहीं बलके super advanced training मिलेगी थोड़ा सा wait करना है आपको यहां पर handset on होगने में थोड़ा सा time लेता है जैसे के friends यहां पर देख सकते हैं हमारा handset पूरी तरह से on हो चुका है वीडियो अच्छा लगा जरूर लाइक करें शेर करें और नीचे अपना प्यारा सा कमेंट जरूर दे thank you very much